Vindhya Times में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh के नगरीय निकाय चुनाव के परिणाम और रीवा के परिणाम, भारतीय जनता पार्टी को रीवा में करारी शिकस्त मिली है। 22 सालों के बाद कांग्रेस ने नगर निगम रीवा में कब्जा किया है। रीवा का एक गढ़, भारतीय जनता पार्टी का गढ़ कहे जाने वाला रीवा, जहां पर कांग्रेस ने कब्जा किया है। आपको बता दें कि आधिकारिक घोषणा अभी होनी बाकी है, जिसमें अभी फिलहाल आठ हज़ार नौ सौ तिरपन वोटों से कांग्रेस पार्टी के अजय मिश्रा बाबा जीत गए हैं। अभी इसकी घोषणा होनी बाकी है, लेकिन जो आंकड़े आ रहे हैं वहां से लगभग आठ हज़ार नौ सौ तिरपन वोटों से कांग्रेस प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा ने जीत हासिल की है।
विवेक, थोड़ा सा रोकना चाहूंगा। रीवा नगर निगम में सबसे बड़ी जीत अगर पार्षद के रूप में देखी जाए तो नीता अशोक पटेल झब्बू, जो वहां से पार्षद थे वार्ड पंद्रह से, तमाम सियासी समीकरण और आखिरी आखिरी मतदान के ठीक पहले उनके साथ जो मारपीट की घटना हुई थी, बड़ा मसला था। उन्नीस सौ वोटों से चुनाव जीत गए हैं। बड़ी खबर, रीवा में सबसे ज्यादा मतों से पार्षद का चुनाव अशोक पटेल झब्बू की पत्नी नी, नीतू अशोक पटेल जीती हैं और ये बड़ी विक्ट्री है क्योंकि जिस तरह से वहां समीकरण थे, बीजेपी से भी पटेल वर्ग से टिकट मिला था, कांग्रेस से इनका टिकट बाद में बदला गया तमाम महापौर प्रत्याशी और सबके प्रयास के बाद, और ये जीत मिली है उनको।
तमाम तमाम दर्शक हमारे पूछ रहे हैं वार्ड क्रमांक पांच, वार्ड क्रमांक पांच में निर्दलीय प्रत्याशी संजू सिंह ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी अरुण तिवारी मुन्नू को एक सौ संतावन वोटों से हराया है। भारतीय जनता पार्टी का एक महत्वपूर्ण वार्ड, आज अरुण तिवारी मुन्नू एक सबल प्रत्याशी माने जाते थे, एक सौ संतावन वोट से संजू सिंह से चुनाव हार गए हैं। निर्दलीय चुनाव चिन्ह, उन अलमारी चुनाव चिन्ह से वो चुनावी मैदान में थे और उन्होंने एक सौ संतावन वोटों से अरुण तिवारी यानी भाजपा को हरा दिया है। और तमाम जो अपडेट वार्डों से आ रहे हैं, जिस तरह कांग्रेस पार्टी ने वार्ड क्रमांक चार में जीत हासिल की है, वार्ड क्रमांक चार से चार से अमित कोल ने जीत हासिल की है। इसके अलावा वार्ड क्रमांक पांच से एक सौ संतावन वोटों से संजय सिंह संजू ने जीत हासिल की है। इसके अलावा तमाम वार्डों की अगर बात करें तो सभी वार्डों की जो लिस्ट है वो तीन बजे तक आनी आज
लेकिन फिलहाल जो डेटा है अब तक टेंटेटिव, वो डेटा मैं आपको बता देता हूं। वार्ड क्रमांक एक निर्दलीय, दो से बीजेपी, तीन से बीजेपी, चार से कांग्रेस, पांच से निर्दलीय, छह से कांग्रेस, सात से बीजेपी, आठ से कांग्रेस, नौ से बीजेपी, दस से बीजेपी, माफ कीजिएगा दस, हाँ दस से बीजेपी, ग्यारह से कांग्रेस, बारह से बीजेपी, तेरह से निर्दलीय, चौदह से कांग्रेस, पंद्रह से कांग्रेस, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस बीजेपी, बीस से बीजेपी, इक्कीस से निर्दलीय, बाईस से निर्दलीय, तेईस से कांग्रेस, चौबीस बीजेपी, पच्चीस कांग्रेस, छब्बीस, सत्ताईस कांग्रेस, अट्ठाईस निर्दलीय बीजेपी, उनतीस से निर्दलीय, तीस से इकतीस कांग्रेस, बत्तीस बीजेपी, तैंतीस, चौंतीस कांग्रेस, पैंतीस छत्तीस बीजेपी, सैंतीस कांग्रेस, अड़तीस बीजेपी, उनतालीस कांग्रेस, निर्दलीय चालीस, इकतालीस और बयालीस से तिरालीस से निर्दलीय, चौवालीस से कांग्रेस, पैंतालीस से कांग्रेस।
पांच से निर्दलीय,
कुल मिलाकर जो ये आंकड़ा है, ये आंकड़ा ये बताता है कि सत्रह पे अब ये आंकड़ा थोड़ा सा ही बदल सकता है। सत्रह सीटों पर बीजेपी, सत्रह पर कांग्रेस और ग्यारह सीटों में निर्दलीय, ये एक बड़ी संख्या है।
बड़ी संख्या।
लेकिन जो परिस्थितियां हैं नगर निगम अध्यक्ष बनाने की, उस दिशा में यह देखा जा रहा है कि कांग्रेस मजबूत हो सकती है, क्योंकि महापौर कांग्रेस का पार्षद अगर बराबर रहे तो निर्दलीय को अपने पक्ष में करने की कवायद कांग्रेस भी कर सकती है। ये आंकड़े थोड़ा सा बदल सकते हैं क्योंकि अंतिम आंकड़े आपको अगले एक घंटे में मिल जाएंगे। लेकिन महापौर प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा की जीत का आंकड़ा क्या है विवेक आपको बताएंगे।
आठ हजार नौ सौ तिरपन वोटों से लगभग अजय मिश्रा बाबा यहां से चुनाव जीत गए हैं, जिसकी घोषणा होनी अभी बाकी है। लेकिन आठ हजार नौ सौ तिरपन वोटों से 25 सालों बाद एक भारतीय जनता पार्टी का गढ़ कहे जाने वाला रीवा में एक बड़ी जीत कही जा सकती है, जहां पर कांग्रेस के प्रत्याशी अजय मिश्रा बाबा ने जीत हासिल की है। कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी प्रबोध व्यास मतगणना स्थल से बाहर चले गए। भारतीय जनता पार्टी के जो भी एजेंट थे उन्होंने मतगणना स्थल छोड़ दिया और मतगणना स्थल से बाहर निकाल आ गए हैं।
उसका कारण यह है देखिए, क्योंकि इस चुनाव को दूसरे तरीके से देखिए, राउंड वन से लेके अब तक कांग्रेस हर राउंड में लीड पे रही, बीजेपी आ ही नहीं पाई लीड पे।
बिल्कुल।
और ये आंकड़ा बढ़ता ही गया, बीच में थोड़ा वेरी किया, बारह हजार प्लस का मसला था, लेकिन लास्ट में ये जीत जो है वो स्पष्ट हो गई है। स्पष्ट रूप से कांग्रेस की शहर सरकार बनने जा रही, 25 साल का लंबा इंतजार और कांग्रेस की जीत हुई है। अजय मिश्रा बाबा मीडिया के सामने आए और इस जीत को बताया कि ये रीवा की आवाम की जीत है।
अभी जो नतीजे सामने आए हैं उसमें कुछ वार्डों की अगर बात करें तो वार्ड क्रमांक 40 से निर्दलीय प्रत्याशी नीलू कटारिया ने 30 मतों से विजय हासिल की है।
वार्ड क्रमांक 10 का कुछ लोग पूछ रहे हैं, वार्ड क्रमांक 10 में बीजेपी ने जीत हासिल कर ली है।
हासिल है। लगभग 110 वोटों से वीरेंद्र सिंह ने भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रहे हैं, उन्होंने जीत हासिल की है। इसके अलावा वार्ड क्रमांक 28 से निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत हासिल की है। वार्ड क्रमांक 34 से कांग्रेस की सूफिया बेगम ने 180 मतों से विजयी हासिल हुई है। इसके अलावा अगर अन्य वार्डों की बात करें, वार्ड क्रमांक 45 कांग्रेस प्रत्याशी गंगा यादव जीते हैं। वार्ड क्रमांक तिरालीस, वार्ड क्रमांक तिरालीस से निर्दलीय प्रत्याशी विजयी हुए हैं।
वार्ड क्रमांक 44 में प्रत्याशी अमृतलाल मिश्रा चुनाव लड़े थे, उनकी पत्नी चुनाव लड़ी थी, 732 वोटों से यह चुनाव जीत लिया है। बड़ी खबर इस वक्त की, अजय मिश्रा बाबा आठ हजार नौ सौ तिरपन वोटों से, आधिकारिक घोषणा सर्टिफिकेट थोड़ी देर में मिल जाएगा, लेकिन पॉलिटेक्निक कॉलेज में जश्न, उनके तमाम समर्थक, कांग्रेस पार्टी के लोग सब पहुँच चुके हैं और जिस हिसाब से ये आंकड़े निकल कर आए हैं, इसका मतलब है कि शहर सरकार बदलने के साथ आगे की भी चीजें बद क्या होंगी ये देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि अगले साल विधानसभा के चुनाव है और उसके ठीक पहले तमाम नगर परिषदों में बीजेपी का कब्जा ज्यादा से ज्यादा, लेकिन सीधी जिले में कांग्रेस की सरकारें बन रही हैं, जो नगर परिषद की सरकारें हैं।
तिरपन। कब्जा
अजय सिंह राहुल, कमलेश्वर पटेल, तमाम नेता, जिलाध्यक्ष बदला था, उसके बाद यह रिजल्ट आया। तमाम सियासी समीकरण, बूथ, सेक्टर, मंडलम, पन्ना प्रभारी, बहुत सारी चीजें बीजेपी के साथ थी, लेकिन ये परिणाम बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर रहे हैं।
बिल्कुल।
संगठन स्तर पर कटनी जैसी सीट जहाँ पे सीधे वीडी शर्मा वहाँ उनकी संसदीय सीट के अंतर्गत आती है, वहाँ पर भाजपा की स्थिति खराब है।
खराब है। निर्दलीय, वहाँ से निर्दलीय उम्मीदवार प्रीति सूरी लगभग जीत की ओर आगे बढ़ रही हैं और लगभग जीत उनकी तय मानी जा रही है, क्योंकि भाजपा से ही बगावत करके उन्होंने चुनाव लड़ा था और लगभग अब जीत की ओर है। ये मान माना जा सकता है कि ये कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की एक बहुत बड़ी हार, क्योंकि जैसा आपने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा का पूरा क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र है, और ये हार कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी हार मानी जा सकती है।
अभी जो पूरे आंकड़े आ रहे हैं इसमें एक चीज तो साफ हो गई, जैसे सतना की जो स्थिति थी पार्षदों की वो बराबर ही रहे लगभग। रीवा में 11 निर्दलीय, 11 के आसपास, 10 से 11 के आसपास निर्दलीय पार्षद उम्मीदवार हो रहे हैं।
निर्दलीय उम्मीदवार बने और लगभग इनका ये कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के पार्षदों की अगर बात करें तो लगभग बराबर का है।
अभी
अभी इसकी लिस्ट लगभग तीन बजे तक आ जाएगी, लेकिन निर्दलीय का एक बहुत बड़ा तबका जीता है जिसमें 10 से 11 उम्मीदवार निर्दलीय जीते हैं। और वार्ड क्रमांक पाँच जो एक महत्वपूर्ण वार्ड भारतीय जनता पार्टी के लिए माना जा रहा, अजय तिवारी मुन्नू वहां से प्रत्याशी थे, वहां से निर्दलीय उम्मीदवार संजय सिंह संजू ने एक वोटों से जीत हासिल की है।
बड़ी बात है, रीवा के अलावा मुरैना में कांग्रेस की लीड है, कटनी में निर्दलीय आगे हैं और ये जो परिस्थितियाँ हैं, देवास और रतलाम में बीजेपी आगे चल रही है, लेकिन दो सीटें सीधे तौर पे, ये जो पाँच सीटें थी ग्यारह के बाद जो पाँच सीटें थी, ग्यारह के जो परिणाम आए, सात में बीजेपी को सफलता मिली, तीन में कांग्रेस को और एक सीट आम आदमी पार्टी के खाते गई। आम आदमी पार्टी को लेकर यह चर्चा हो रही थी कि सिंगरौली में जिस तरह से उन्होंने आ, काम किया है, एक महापौर बनाया है, रीवा को लेकर तमाम दावे किए जा रहे थे, लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि यहाँ अभी भी जो जनादेश है वो कांग्रेस के पक्ष में है और सीधी लड़ाई कांग्रेस और भाजपा की ही थी।
बिल्कुल। बात
तीसरे विकल्प को लेकर कोई चर्चा, किस तरह से बातें हो रही थी, दस हजार, बारह हजार, बहुत सारे कैलकुलेशन, कास्ट वोट और बहुत सारी चीजों पे चर्चा हुई, लेकिन हकीकत यह है कि वोट बैंक दो ही पार्टियों के बीच में बटा।
वो चीजें दिखाई नहीं दी, ग्राउंड में कहीं नहीं दिखाई दी। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी वार्ड की पोलिंग में आम आदमी पार्टी ने अच्छी वोट पाई हो, हमेशा पिछड़ती गई। लेकिन जिस तरह की सिंगरौली के परिणाम आए थे तो एक उम्मीद आम आदमी पार्टी को थी कि एक बेहतर परिणाम रीवा में भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन वो चीज़ें पब्लिक में देखने को नहीं मिली।
हम्म।
आपको बताएँ, वार्ड क्रमांक चौवालीस से कांग्रेस के प्रत्याशी अमृतलाल मिश्रा सात सौ बत्तीस वोटों से जीत हासिल की है।
ये बड़ी बात है। स्वतंत्र शर्मा वार्ड क्रमांक 26 से प्रत्याशी थे, वो भी जीत की ओर है, जीत गए हैं शायद, बस आधिकारिक घोषणाओं का इंतजार है। वेंकटेश पांडे कद्दावर नेता जो नगर निगम में महापौर के उम्मीदवार हो सकते थे, दावेदार थे, लेकिन उम्मीदवार नहीं बन पाए और उनकी जगह प्रबोध व्यास को टिकट दिया गया। तो क्या माना जाए, संगठन जिसके बूते बीजेपी जीत का दावा करती है, रीवा शहर में कांग्रेस के संगठन, तमाम समीकरण और सबकी एकजुटता के कारण बीजेपी की हार हुई।
बिल्कुल कह सकते हैं किस तरह पहली बार कांग्रेस पार्टी में वो एकजुटता देखने को मिली जो हमेशा भारतीय जनता पार्टी में देखने को मिलती थी। इस बार कांग्रेस एक साथ थी, एक अलग कांग्रेस देखने को मिली और इसी का नतीजा है कि आज कांग्रेस पार्टी ने जीत हासिल की है। वो फूट जो मतभेद या कहें कि अंदरूनी फूट देखने को मिलती थी कांग्रेस में, इस बार एकजुट नजर आई। और एक कैंडिडेचर का भी अगर नाम आए कि कैंडिडेट कैसे थे, तो अजय मिश्रा बाबा की एक अच्छे कैंडिडेट के तौर पर, क्योंकि नेशनल से लेकर पूरी मीडिया में यही चर्चा थी कि एक अच्छा उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी ने रीवा से उतारा है और इसी का फायदा है कि आज कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पे जीत हासिल की है।
सबसे महत्वपूर्ण चीजें ये थी कि जिस हिसाब से पहले जो टिकट का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया गया, हर बार होता यह था कि अंतिम क्षण तक बीजेपी कई बार आगे टिकट डिस्ट्रीब्यूट कर देती थी, इस बार वो फैसला उन्होंने जल्दी लिया, समय दिया। प्रत्याशी अगर 9 तारीख से यहां चुनाव मैदान में था तो बीजेपी 12, 13, 3, 4 दिन का एक अलग मौका मिला। मैन टू मैन मार्किंग का जो सिस्टम था, क्योंकि प्रबंधन तमाम चीजें अलग चल रही थी और उसके साथ में कैंडिडेट अलग चल रहे थे। हर बार एक परिस्थिति रहती थी कि कांग्रेस, ये कहा जाता था जो बार बार कि कांग्रेस को कांग्रेस से लड़ना पड़ता है, इस बार सब साथ खड़े दिखे और इसका नतीजा यही है, शहर सरकार रीवा की आवाम ने बदल दी, एक मैसेज गया और उस मैसेज के बाद ये चीजें हुई।
कुछ लोग वार्डों का पूछ रहे हैं, मैं बताना चाहूंगा वार्ड क्रमांक 9 से, वार्ड क्रमांक 9 से विमला सतीश सिंह ने जीत हासिल की है भारतीय जनता पार्टी से। वार्ड क्रमांक 4 का जो, जो लोग पूछ रहे हैं उनको बताना चाहूंगा, अमित कोल ने वहां कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी रहे, उन्होंने जीत हासिल की है। इसके अलावा वार्ड क्रमांक नौ ग्यारह की बात करें तो रश्मि विनोद शर्मा ने वहां कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी रहे, उन्होंने जीत हासिल की है। तमाम अब लगभग आंकड़े निश्चित हो चुके हैं और जो परिणाम अब रुझान से अब पूरा परिणाम निश्चित हो चुका है। तीन बजे एक लिस्ट जारी हो जाएगी सभी प्रत्याशियों की, लेकिन फिलहाल सभी आंकड़े लगभग ये स्पष्ट कर रहे हैं कि किस वार्ड से कौन सा प्रत्याशी जीत रहे हैं। वार्ड क्रमांक 26 की में स्वतंत्र शर्मा काफ़ी मतों से आगे चल रहे हैं, लगभग जीत सुनिश्चित है, कुछ ही समय में उनकी भी आधिकारिक घोषणा हो जाएगी। वार्ड क्रमांक 5 से मैसेज आ रहे हैं तो वार्ड क्रमांक 5 में भारतीय जनता पार्टी के अजय तिवारी मुन्नू को हराकर संजय सिंह संजू निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत हासिल की है एक सौ सत्तावन वोटों से।
पूरा जो आंकड़ा है, जिस तरह से चीजें आ रही हैं, लगभग चीजें साफ हो गई हैं। अगले कुछ देर में आधिकारिक घोषणा हो जाएगी। रीवा का जनादेश, उसके अलावा मुरैना में भी कांग्रेस की लीड है। दो महत्वपूर्ण देवास और रतलाम में बीजेपी की लीड है, लेकिन एक जगह महत्वपूर्ण निर्दलीय की लीड है और वो जगह है कटनी। सीधे तौर पर प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का संसदीय क्षेत्र वहां से लगता है, वो क्षेत्र अंतर्गत ही आता है। पूर्व मंत्री संजय पाठक वहां से रहे, लेकिन निर्दलीय ने खेल बिगाड़ दिया है। थोड़ी देर बाद जो फाइनल आंकड़े आएंगे उसको लेकर आपके बीच होंगे।
वार्ड क्रमांक पंद्रह को लेकर एक बार मैं चाहूंगा कि स्पष्ट करें। वार्ड क्रमांक
वार्ड क्रमांक पंद्रह में सबसे बड़ी जीत नीता अशोक पटेल झब्बू, जो पहले पार्षद थे, उनकी पत्नी को मिली है, कांग्रेस पार्टी को मिली है। लगभग 1900 वोटों से वो चुनाव जीत गए हैं। आधिकारिक घोषणा लिस्ट आ जाएगी, लेकिन चुनाव वो जीत गए हैं।
वार्ड क्रमांक 45 से कांग्रेस ने जीत हासिल की है। ऐसे तमाम सभी वार्डों के, के नतीजे लगभग स्पष्ट हो चुके हैं। अब एक बार मैं आपको बताना चाहूँगा, वार्ड क्रमांक 17 से भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है। तम और इसके अलावा वार्ड क्रमांक 40 से निर्दलीय, निर्दलियों की अगर बात करें तो वार्ड क्रमांक एक, वार्ड क्रमांक 40, वार्ड क्रमांक 6, वार्ड क्रमांक 13, वार्ड क्रमांक 41 और वार्ड क्रमांक 42, वार्ड क्रमांक 43 से निर्दलीय उम्मीदवार ने घोषित घोषित हुए हैं और वो विजयी हुए हैं। और ये एक बड़ा आंकड़ा निर्दलीय का कहा जा सकता है, जो निर्णायक होगा, अध्यक्ष के लिए निर्णायक हो सकता है।
ये महत्वपूर्ण होगा और कहीं ना कहीं ये रणनीतियां तमाम कारगर बैठी और अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। आधिकारिक घोषणा आने के बाद हम आपके बीच फिर से आएंगे और फाइनल जो डेटा है उसको आपके सामने रखेंगे। जुड़े रहिए Vindhya टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।